Good morning दोस्तों, आज की वीडियो में हम बनाएंगे असली Desi Ghee. दोस्तों नकली घी खाना बंद करो, ऐसे बनता है 100% असली Desi Ghee. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए दूध गर्म किया हुआ। इसको ठंडा करके हम फ्रिज में रख देंगे और ठंडा होने के बाद जब इसके ऊपर मलाई बनती है उसको हम उतार के फ्रीजर में रख देंगे। ये इस टाइप से रोटी की जितनी मोटी मलाई उतरती है, कम से कम 10 से 15 दिन की मलाई हमारी जब जुड़ जाएगी तो हम इसको बाहर निकाल के 4 से 5 घंटे के लिए हम इसको रूम टेम्परेचर पे आने के लिए इसको बाहर छोड़ देंगे। ये देखिए हमारी मलाई कितनी मोटी मलाई है और ये एकदम बर्फ़ की तरह बनी हुई है क्योंकि हमने इसको फ्रीजर में रखा हुआ था। और अब इसको हम 4 से 5 घंटे के लिए हम बाहर छोड़ देंगे ताकि हमारी मलाई है वो रूम टेम्परेचर पे आ जाए। ये देखिए ये हमारी मलाई एकदम रूम टेम्परेचर पे आ चुकी है। इसको हम एक बड़े से भगोने में निकाल लेंगे ताकि इसको फेंटते समय साइडों में बिखरे ना। अभी हम इसमें डोंगे में थोड़ा सा पानी डाल लेंगे, इसको अच्छे से पोंछ के हम इसी में डाल लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अभी हमें चाहिए एक ब्लेंडर, या आप मिक्सी का जार भी ले सकते हैं, उसमें भी अच्छे से ब्लेंड हो जाएगी। ये ब्लेंडर को हम इसके अंदर टेकेंगे और 4 से 5 मिनट के लिए अच्छे से इसको हम ब्लेंड करेंगे ताकि मक्खन है वो हमारा ऊपर आ जाए। ये देखिए मलाई हमारी ज़्यादा ठंडी है, उसकी वजह से इसमें झाग बन गए हैं मक्खन के, इसलिए हमें चाहिए थोड़ा सा गर्म पानी। इसमें थोड़ा गर्म पानी डालेंगे तो हमारी मलाई है वो रूम टेम्परेचर पे आ जाएगी। ये गर्म पानी डालने के बाद मलाई रूम टेम्परेचर पे आ चुकी है। अभी इसको 4 से 5 मिनट के लिए हम इसको अच्छे से ब्लेंड करेंगे। ये देखिए मक्खन हमारा 3 से 4 मिनट में ही ऊपर अच्छे से आ चुका है। जब तक मक्खन की अच्छे से बाइंडिंग नहीं हो जाती हमें इसे इसी प्रकार से ब्लेंड करते रहना है। मक्खन हमारा तैयार है। अभी हमें चाहिए एक बड़ा सा भगोना और उसमें हम मक्खन को निकाल लेंगे। इस टाइप से हमें कोई झारा वगैरह लेना है जिससे पानी इसका नीचे रह जाए नितर के और मक्खन हमारा बाहर आए। इसी टाइप से हम सारे मक्खन को निकाल लेंगे। ये देखिए मक्खन का कलर, इसका टेक्सचर, क्या लाजवाब मक्खन बना है जिसका कोई जवाब नहीं। हम ब्लेंडर को अच्छे से साफ़ कर लेंगे और उसको बाहर निकाल देंगे और इसी टाइप से हम सारे मक्खन को निकाल लेंगे।
अब इसको निकालने के बाद हम इसको अच्छे से फेंट लेंगे ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए, ताकि बॉईल करने में। ये मक्खन हमारा तैयार है। और अभी हम इसमें जो बची हुई हमारी मलाई है उसको हम डाल देंगे, क्योंकि भगोना हमारा छोटा रह गया था इसलिए हमने आधी मलाई को बाहर निकाल दिया था। और इसको भी हम इसी प्रकार से फेंट लेंगे जैसे हमने बाकी मलाई को फेंटा है। अभी पहले हम इसको साइड में करके जो हमारा मक्खन है इसको हम अच्छे से फेंट के इसके पानी को हम निकाल देंगे और इसको बॉईल करने के लिए हम गैस पे रख देंगे। इसको पानी को नितार के हमने निकाल दिया है और अभी हम इसको गैस पे रखेंगे। और गैस की फ्लेम को हमें एकदम लो रखना है ताकि मक्खन हमारा नीचे से लग न पाए। और अभी जो हमारी बची हुई मलाई है इसको भी हम फेंट लेंगे इसी प्रकार से, जब तक मक्खन हमारा अच्छे से बंद नहीं जाए इसको हमें इसी प्रकार से फेंटते रहना है। और बीच बीच में हमें जो गैस पे मक्खन रखा हुआ है बॉईल करने के लिए उसको भी हम चेक करते रहेंगे ताकि इसको जलने के लिए मौका ना मिल पाए। और इसको भी हम इसी प्रकार से सारे मक्खन को हम पानी से नितार नितार के इसको निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा पानी मक्खन के अंदर आ ना पाए। ये मक्खन हमारा तैयार है, इसको भी हम अच्छे से फेंट लेंगे अभी और जो इसमें एक्स्ट्रा पानी है उसको निकाल देंगे। ये देखिए मक्खन हमारा तैयार हो चुका है। और अभी इसमें से हम थोड़ा सा मक्खन निकाल लेंगे घर में खाने के लिए। इसको आप परोठे के साथ ब्रेड पे लगा के या दाल में डाल के कैसे भी खा सकते। एकदम फ्रेश और ताज़ा मक्खन है। जो बचा हुआ मक्खन है इसको भी हम बॉईल वाले भगोने में हम डाल देंगे ताकि उसके साथ साथ ये भी बॉईल हो जाए। अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक मक्खन को नमकीन बनाने के लिए, और इसको भगोने में हम डालेंगे और इसको अच्छे से हम फेंट लेंगे ताकि हमारे मक्खन में बराबर मात्रा में इसमें नमक अच्छे से मिक्स हो जाए। इसको हम बॉईल में निकाल लेंगे और इसको हम फ्रिज में रख देंगे।
अब हम गैस की तरफ चलते हैं, मक्खन हमारा बॉईल हुआ है या नहीं। ये देखिए मक्खन हमारा बॉईल हो चुका है। इसके पानी को जलाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये देखिए 2 से 4 मिनट में ही घी हमारा तैयार हो चुका है। एकदम प्योर और ताज़ा और एकदम फ्रेश घी हमारा तैयार है। इसमें जो झाग है इसको हम साइड में कर देंगे। और अभी हमें चाहिए एक फ्रेश बर्तन, उसमें हम घी को निकाल लेंगे। इसको हम अच्छे से गर्म भगोना है, इसको हम कपड़े से पकड़ेंगे और साफ बर्तन में हम घी को निकाल लेंगे, इसको नितारते हुए। और इसमें बिल्कुल भी पानी की बूंद नहीं होनी चाहिए, नहीं तो घी हमारा ख़राब हो सकता है। ये घी हमारा तैयार है, ताज़ा और एकदम फ्रेश 100% Desi Ghee. ये हमारा 1.5 किलो का भगोना है। कम से कम हमारा घी 1.25 किलो है। और अभी इसको हम ठंडा करेंगे। रूम टेम्परेचर पे आने के बाद इसको हम फ्रिज में रख देंगे जमने के लिए। घी हमारा जम चुका है। ये देखिए अभी हमने फ्रिज से निकाला है इसको, और इसका कलर देखिए, इसका टेक्सचर देखिए, एकदम वाइट घी है क्योंकि ये भैंस के दूध का बना हुआ घी है, pure Ghee है, 100% देसी और असली घी है। तो कैसी लगी रेसिपी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, और चैनल पे अगर आप लोग नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। एक बार फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.